दोस्तों, काफ़ी सारे लोग मुझसे इस वक्त ये सवाल पूछ रहे थे कि इस वक्त मैं कौन से शेयर्स को अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर रहा हूं। तो आज मैं उन दो शेयर्स के बारे में ऐड बात करने वाला हूं जिनको मैं अपने पोर्टफोलियो में इस मार्केट की जो करेक्शन है या अगर आने वाले टाइम में और करेक्शन मार्केट में देखने को मिलती है तो इन शेयर्स को मैं रेगुलरली थोड़ा थोड़ा करके अपने पोर्टफोलियो में ऐड करने वाला हूं। और मैं भी वही स्ट्रेटेजी अपनाने वाला हूं शेयर्स को ऐड करने की जो मैं आप लोगों को बताता हूं कि एक साथ बहुत ज़्यादा पैसा मैं इसमें नहीं लगा रहा हूं। मैं पाँच सात परसेंट पैसा इस मंथ में लगाऊंगा और धीरे धीरे करके मैं इन शेयर्स को अपने पोर्टफोलियो में एक्युमुलेट कर रहा हूं। तो आइए दोस्तों देख लेते हैं वो कौन से दो शेयर्स हैं जो इस वक्त मैं अपने शेयर्स में ऐड कर रहा हूं। तो दोस्तों अभी तक अगर आपने अपना डीमैट अकाउंट नहीं खुलवाया तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप जाकर खुलवा सकते हैं। तो दोस्तों ये दो कंपनीज जिस पे आज मैं बात करने वाला हूं, जिसको मैं रेगुलरली इस साल एवरेज करने वाला हूं, हर डिप पे बाय करने वाला हूं, उसमें से पहली कंपनी आ जाती है HDFC life insurance company. तो जैसे कि इसके नाम से बहुत ज़्यादा एविडेंट है, ये एक लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है और ये एच डी एफ सी और स्टैंडर्ड लाइफ की जेवी कंपनी है। इन दोनों के इनकॉर्पोरेशन से, जेवी के इनकॉर्पोरेशन से ये कंपनी बनी है। मार्जिन्स की अगर आप बात करेंगे तो जो न्यू बिजनेसेस हैं उसमें ये अप टू 26% का मार्केट शेयर यहाँ पर मार्जिन में रखती है। वहीं दोस्तों मार्केट शेयर की इसकी बात करते हैं, मार्केट पोजीशन की बात करते हैं, न्यू बिजनेस के मार्केट शेयर पे तो 21% के आसपास जो नए बिजनेसेस आ रहे हैं वो HDFC life के पास आ रहे हैं। अगर आप ओवरऑल टोटल प्रीमियम के हिसाब से बात करेंगे तो इसका जो मार्केट शेयर है वो 5.8% के आसपास है। और अगर आप इसमें सिर्फ प्राइवेट इंश्योरेंस को देखते हैं, अगर आप एलआईसी को हटा देते हैं और सिर्फ प्राइवेट इंश्योरेंस के मार्केट शेयर की बात करते हैं तो प्राइवेट इंश्योरेंस में से 18% मार्केट शेयर HDFC life के पास है। तो with in life insurance sector अच्छा खासा मार्केट शेयर है। और पॉजिटिव बात क्या है कि जो नए बिजनेस का मार्केट शेयर है वो भी इसके पास काफी ज्यादा है। अब दोस्तों हमेशा मैं लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर के लिए इतना ज्यादा पॉजिटिव क्यों हूं, तो उसके दो बड़े रीजन है। एक तो जो कंपनी है, जो ये सेक्टर है, इसमें हाई एंट्री बैरियर है। ऐसा नहीं है कि कोई भी कंपनी यहां पर एंटर कर सकती है, बहुत ज्यादा कैपिटल यहां पर जरूरत होती है शुरू में जहां पर लगानी होती है, तो बड़े प्लेयर्स ही ऐसे इंश्योरेंस सेक्टर में एंटर कर सकते हैं। दूसरा, जो इंडिया में अभी भी पेनिट्रेशन है लाइफ इंश्योरेंस की वो बहुत ज्यादा कम है। टोटल 3% पॉपुलेशन हमारी ऐसी है जिसने अभी लाइफ इंश्योरेंस लिया हुआ है। तो आने वाले टाइम में जैसे जैसे इंडिया की हाउस होल्ड की इनकम ग्रो होगी, अवेयरनेस ग्रो होगी फाइनेंशियल प्रोटेक्शन को लेकर, तो लाइफ इंश्योरेंस और ज्यादा से ज्यादा लोग लेंगे। तो यहाँ पर दो लेवल्स पे HDFC life मुझे यहाँ पर अच्छा लगता है। पहला तो विद इन इंश्योरेंस सेक्टर बहुत ज्यादा ग्रोथ के अभी चांसेस है इस कंपनी के, क्योंकि बहुत सारा शेयर हो सकता है आने वाले टाइम में एलआईसी से इस कंपनी को मिले। और दूसरा कि ओवरऑल इंश्योरेंस सेक्टर में भी ग्रोथ अभी और देखने की उम्मीद पूरी की जा रही है। रिसेंट के इसके नंबर्स पे दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पर रिसेंट के नंबर्स इसके बहुत ज्यादा ग्रोथ नहीं दिखाते हैं, जिसकी वजह से इसके जो शेयर प्राइस है उस पर बहुत ज़्यादा असर आ रहा है। जो पिछले एक दो सालों से इसका शेयर प्राइस मूव नहीं कर रहा है या नेगेटिव रिटर्न दे रहा है, वो आप यहाँ पर इसके सेल्स के नंबर, इसके नेट प्रॉफिट के नंबर देखकर समझ सकते हैं। तो अगर आप दिसंबर 21 के इसके नंबर्स देखते हैं तो 14,000 करोड़ के आसपास की सेल इसकी दिखती है और अगर आप इसके मार्जिन देखेंगे तो वन परसेंट के मार्जिन है। प्रॉफिट देखेंगे तो 274 करोड़ के आसपास प्रॉफिट है। लास्ट क्वार्टर से अगर आप कंपेयर करेंगे तो आप देख सकते हैं कि जो प्रॉफिट है वो लगभग सेम है लास्ट क्वार्टर का और सेल्स के नंबर गिरे हैं। वहीं दोस्तों अगर आप इसको लास्ट ईयर से कंपेयर करते हैं, यानी कि दिसंबर 2020 से कंपेयर करते हैं, तो यहां पर भी आप देखेंगे कि बहुत ज्यादा ग्रोथ नेट प्रॉफिट में नहीं है और सेल्स यहां पर कम हुई है। तो ये दो तीन रीजन है कि अभी पिछले एक डेढ़ सालों से जब से कोविड नाइनटीन का असर आया है उसकी वजह से भी बहुत ज्यादा जो इंश्योरेंस कंपनीज हैं उनकी प्रॉफिटेबिलिटी पे असर आया है, जो इस कंपनी के शेयर प्राइस में भी दिख रहा है और इसकी प्रॉफिटेबिलिटी पे भी दिख रहा है। लेकिन जो लॉन्ग टर्म व्यू है with regard to insurance sector वो अभी भी मेरे को लगता है कि बहुत पॉजिटिव है, जिसकी वजह से इस पीरियड में जब इस शेयर का प्राइस मूव नहीं कर रहा है, इसके जो फाइनेंशियल्स है वो अच्छे नहीं आ रहे हैं, मैं यहां पर सोचता हूं कि मुझे इसमें अच्छी तरह एवरेजिंग करनी चाहिए। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें इसके ओवरऑल ग्रोथ पे, तो आप यहां पर इसकी ओवरऑल ग्रोथ देखिए, सेल्स ग्रोथ देखिए 10 सालों में 21% की, 5 सालों में 32% की और 3 सालों में 30% के आसपास की सेल्स की ग्रोथ इसकी है। तो सेल्स की ग्रोथ बहुत जबरदस्त इस कंपनी की मुझे दिख रही है। यहां पर प्रॉफिट की ग्रोथ भी दोस्तों अगर आप 10 सालों में और 5 सालों में देखेंगे तो अच्छी खासी दिख रही है। एक साल और तीन साल के पीरियड में अच्छी नहीं है, जो कि मैंने आपको अभी रीजन बताया था कि पिछले डेढ़ दो सालों में कोविड नाइनटीन की वजह से लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज को बहुत ज्यादा क्लेम्स प्रोसेस करने पड़े हैं, जिसका असर इसकी प्रॉफिटेबिलिटी पे आया है। लेकिन ये मुझे लगता है एक शॉर्ट टर्म पीरियड ऐसा रहने वाला है जहां पर इसकी प्रॉफिटेबिलिटी पे असर आएगा। लॉन्ग टर्म में इसकी प्रॉफिटेबिलिटी 10 से 15% तक रह सकती है, जो हम अभी यहां पर पांच सालों में देख रहे हैं। सेल्स ग्रोथ भी अच्छी खासी इसकी मुझे उम्मीद है होने वाली है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर 10, 5 और 3 सालों में बहुत ही जबरदस्त सेल्स की ग्रोथ यहाँ पर इस कंपनी की है। वहीं दोस्तों अगर इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न पे अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो आप देख सकते हैं कि ओवरऑल जो इसके प्रोमोटर्स की शेयर होल्डिंग है वो यहाँ पर गिरी है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये एक स्टैंडर्ड लाइफ और एचडीएफसी का ज्वाइंट वेंचर है, तो ग्रेजुअली स्टैंडर्ड लाइफ ने अपना जो शेयर है वो 24% से गिराकर लगभग 4% के आसपास ये यहाँ पर ले आए हैं, जिसका एक बहुत ज्यादा नेगेटिव इंपैक्ट इसके शेयर पे यहाँ पर देखने को मिल रहा है। पॉजिटिव बात अगर आप देखेंगे कि ओवर अ पीरियड यहाँ पर फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर ने आप मार्च 19 में देखेंगे तो 10% से बढ़ाकर 30% के आसपास अपनी शेयर होल्डिंग कर दी है। तो बहुत अच्छी ग्रोथ यहाँ पर शेयर होल्डिंग में अगर आप फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर की देखते हैं यहाँ पर देखने को मिल रही है, यानी कि जब ये नीचे आ रहा है कम लेवल पे, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स इस कंपनी को अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर रहे हैं। वहीं डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की बात करें तो उनका मार्केट शेयर लगभग एक जैसा ही यहाँ पर देखने को मिल रहा है पिछले अगर हम चार क्वार्टर्स की यहाँ पर बात करते हैं। अब दोस्तों चलते हैं इस शेयर के हम कुछ और नंबर्स देख लेते हैं। तो स्टॉक का पीई अभी थोड़ा हायर साइड पे लगता है 93 के आसपास। अभी ये शेयर अपने 52 वीक लो के आसपास यहाँ पर मौजूद है, जहाँ पर ये इस वक्त ट्रेडिंग कर रहा है। वहीं दोस्तों अगर हम बात करते हैं इसकी डिविडेंड यील्ड की तो 0.39% के आसपास की डिविडेंड यील्ड है। तो नंबर्स इसके दोस्तों अच्छे हैं, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है, लेकिन अभी पिछले एक डेढ़ साल में जो कोविड नाइनटीन की वजह से इंश्योरेंस सेक्टर पे असर आया है उसकी वजह से इसके प्रॉफिटेबिलिटी पे बहुत ज़्यादा इंपैक्ट आया है। और मुझे लगता है कि ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है ऐसे गुड क्वालिटी की कंपनी को धीरे-धीरे पोर्टफोलियो में एक्युमुलेट करने की। तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम इसकी पी रेशो से यहाँ पर देखते हैं तो आप देखेंगे कि पी रेशो इसकी 93 के आसपास इस वक्त चल रही है और एवरेज पीई 88 की चलती है। तो पीई रेशो में अभी भी पांच सालों के एंगल से अगर आप देखते हो स्लाइटली हायर साइड पे इसकी पीई अभी भी नजर आ रही है 500 पे जब इसका शेयर है। ऐसे ही दोस्तों अगर आप तीन सालों में देखेंगे तो कम है, यहाँ पर लगभग अपने तीन सालों की मीडियन पीई के लेवल्स पर ही ये शेयर दिख रहा है। एक साल में दोस्तों देखते हैं तो एक साल में काफी कम यहाँ पर इसकी पीई देखने को मिल रही है, एवरेज पीई 110 के आसपास है। तो आप ऑन एन एवरेज आप मान सकते हैं तीन पांच सालों में ये लगभग अपने एवरेज पीई के लेवल्स पर ही इस वक्त ट्रेड कर रहा है। वहीं दोस्तों अगर इसका चार्ट यहाँ पर आप देखते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे अभी रिसेंट में 500 के लेवल पे इसने अच्छा सपोर्ट यहाँ पर दिया है। 500 के लेवल के आसपास ये कंपनी अभी अच्छा सपोर्ट दिखा रही है। इससे पहले 550 के आसपास एक अच्छा लेवल था जहां पर सपोर्ट था, लेकिन अभी ऐसा देखने को मिल रहा है पिछले 3-4 महीने से लगातार ये कंपनी अपने हर लेवल को तोड़ते हुए नीचे चल रही है। तो मैंने यहाँ पर ग्रेजुअली 500 के लेवल्स पे इसको धीरे-धीरे एक्युमुलेट करने के बारे में सोच रहा हूँ। अगर ये 500 से ऊपर जाता है तो मैं उस टाइम का वेट करूंगा अगर ये 500 पे आता है। अभी जैसे ये 517 के आसपास चल रहा है तो 500 510 के लेवल्स पे मैं धीरे-धीरे अपने पोर्टफोलियो में इसको एक्यूमुलेट कर रहा हूं। दूसरी कंपनी दोस्तों आ जाती है SBI cards and payment services. तो SBI cards basically SBI bank की ही एक दूसरी सब्सिडरी कंपनी है जो क्रेडिट कार्ड्स बेचती है sbi cards के नाम से। तो ये भी एक बहुत ही वेल एस्टेब्लिश्ड कंपनी है। इसके पास जो सबसे पॉजिटिव बात मुझे लगती है कि एसबीआई बैंक का जो कस्टमर बेस है वो इसको मिल जाता है। और अगर आप यहाँ पर इसकी शेयर होल्डिंग पे बात करेंगे तो 74% शेयर होल्डिंग यहाँ पर एसबीआई की है और 26% जो शेयर होल्डिंग है वो जी कैपिटल की यहाँ पर नजर आती है। तो दोस्तों इसके बारे में अगर आप यहाँ पर बात करेंगे तो इसका जो शेयर है वो 755 रुपए के आसपास मार्केट में लिस्ट हुआ था। इसका आईपीओ जब आया था 2020 के आसपास, तो लगभग दो साल पहले इसका आईपीओ आया था 750 के आसपास। मार्केट शेयर की दोस्तों अगर आप इसकी बात करते हैं तो ये ओवरऑल मार्केट शेयर में सेकंड नंबर पे हाईएस्ट कार्ड्स इसके अभी इस वक्त फोर्स में है।
एक्टिव कार्ड्स अगर आप देखेंगे तो एक करोड़ अट्ठारह लाख के आसपास इसके एक्टिव कार्ड्स यहाँ पर मौजूद हैं। तो बहुत अच्छा मार्केट शेयर इसका इस वक्त यहाँ पर देखने को मिलता है। रेवेन्यू ब्रेकअप की दोस्तों आप इसकी बात करते हैं तो मेजरली ये इंटरेस्ट इनकम से 53% रेवेन्यू जनरेट कर रही है। स्पेंड बेस्ड जो इसका रेवेन्यू है वो 19% है और सब्सक्रिप्शन बेस्ड 8% के आसपास इसका रेवेन्यू है। अच्छी बात एक क्या है इसकी कि जो इसका अभी रिसेंट में रिजल्ट्स आए हैं उसमें इसका जो ग्रॉस एनपीए और नेट एनपीए है वो लगातार कम होते हुए देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि आप यहां पर भी देख सकते हैं। अब दोस्तों क्विकली चलते हैं इसके फाइनेंशियल्स पे, हम यहां पर देख लेते हैं। तो आप देखेंगे ग्रेजुअली इसके जो फाइनेंशियल्स हैं वो इंप्रूव हो रहे हैं, इसकी रेवेन्यू में भी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है और इसके प्रॉफिट में भी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। और आप पिछले कुछ टाइम में देखेंगे, 6-7 क्वार्टर में अगर देखेंगे, लगातार ग्रोथ इसको देखने को मिल रही है। चाहे आप इसमें प्रॉफिट की बात करें चाहे आप रेवेन्यू की बात करें, तो एक अच्छी ग्रोथ इसके यहाँ पर प्रॉफिट्स में देखने को मिल रही है। ओवरऑल आप ग्रोथ देखेंगे तो 5 सालों में 31% की ग्रोथ है, 3 सालों में 21% की ग्रोथ है। प्रॉफिट ग्रोथ देखेंगे तो प्रॉफिट ग्रोथ भी बहुत अच्छी यहां पर देखने को मिल रही है, 5 सालों में 28%, 3 सालों में 18% के आसपास। तो ग्रोथ के एंगल से काफी अच्छी कंपनी ये दिख रही है। और दोस्तों अगर आप यहां पर देखेंगे, बात करेंगे अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो देखने को मिल रहा है कि फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर ने यहां तो देखने को मिल रहा है कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर ने यहाँ पर सेलिंग की है इसके शेयर में, लेकिन उसकी जगह जो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस है उन्होंने भी खरीदारी यहाँ पर की है। तो ओवरऑल बड़े इन्वेस्टर्स की जो शेयर होल्डिंग है वो यहाँ पर सेम इस कंपनी में देखने को मिल रही है। ओवर अ पीरियड आप देखेंगे डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन ने अपनी जो शेयर होल्डिंग है इस कंपनी में वो काफी ज्यादा बढ़ा ली है, तो एक बहुत पॉजिटिव बात ये यहाँ पर लगती है। इसके कुछ और नंबर्स देख लें तो स्टॉक का पी 65 का है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी भी यहाँ पर ठीक ठाक देखने को मिल रहा है। और अगर आप यहाँ पर देखेंगे इसके, अगर हम वैल्यूएशंस पे यहाँ पर बात करते हैं तो अगर आप एक साल में देखेंगे तो ये लगभग अपने लो पर चल रहा है पीई के मामले में, 95 के आसपास इसका पीई चला करता था, जो अभी गिर के 65 के आसपास आ गया है। तीन सालों में भी आप देखेंगे तो 98 के आसपास इसका पीई चला करता था, जो अभी गिर के 65 के आसपास चल रहा है। तो पीई के एंगल से काफी अच्छा डिस्काउंट पे ये शेयर मिल रहा है। वहीं इसके अगर हम यहाँ पर बात करें इसके टेक्निकल चार्ट्स पे एक बार ही नजर डाल लेते हैं। तो दोस्तों अगर इसके चार्ट्स में यहाँ पर देखेंगे तो आप देखेंगे इस शेयर में भी लगातार गिरावट देखने को मिल रही है और काफी ज्यादा गिरावट इसके शेयर में आ चुकी है। लेकिन अभी यहाँ पर भी वही हो रहा है कि 700 750 के आसपास जो लगभग इसका आईपीओ प्राइस रहा था उसके पास एक अच्छा खासा सपोर्ट इसके शेयर में देखने को मिल रहा है और 700 750 से ये अभी ऊपर जाकर 840 के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो मैं यहां पर भी यही सोचता हूं कि अगर ये 700 750 के बीच में कहीं दोबारा से आता है तो वहां पर एक अच्छा एक्युमुलेशन लॉन्ग टर्म के हिसाब से मैं इस शेयर में भी करने वाला हूं। अभी जो मेरा एवरेज इस शेयर में है वो 900 के आसपास है, तो जैसे कि ये शेयर 800 के नीचे जाता है, 750 800 के बीच में मिलता है तो थोड़ा बहुत एक्युमुलेशन में इस शेयर में भी continuously over a long term करने वाला हूं शेयर में। तो ये दो शेयर्स हैं दोस्तों जिनमें मैं अभी इस पीरियड में एक्युमुलेशन करने वाला हूं। इसके अलावा भी जो कंपनीज होंगी उस पर हम लोग अभी नेक्स्ट वीक में बात करूंगा, जो शेयर्स मैं और एक्युमुलेट करूंगा। लेकिन दोस्तों ये वीडियो किसी भी तरह की इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। काफी सारे लोग मुझसे पूछ रहे थे कि इस वक्त मैं कौन से शेयर्स ऐड कर रहा हूं, तो इसलिए उस पर्पज से मैंने ये वीडियो बनाई है। आप किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करने से पहले अपना जरूर से एक बार इन्वेस्टमेंट देख लें, अपने हिसाब से एनालाइज कर लें किसी भी कंपनी को, और उसके बाद ही इन्वेस्ट करने के बारे में सोचें। उम्मीद करता हूं इस वीडियो से आपको अच्छी हेल्प हुई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर जरूर कर दें। धन्यवाद।